दो सदियों से एक कहानी खुब प्रतलित रही है कि कनाड़ा की नुवा स्पोटिया के निकट स्थित ओक आईलेंड में बेस कीमति खजाना छुपा है इस खजाने का पता लगाने के लिए करोडों रुपे भी लगाए गए लेकिन इसका रहस्य नहीं खुल सकता नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है, Pundfacts by चैनल के पांच़वे एपिसोड में आज हम बात करेंगे दुनिया के दस रहस्य मैस्थानों के बाडे में कहीं सापो का रहस्य छुपा है और कहीं ब्लट फॉल है यह दुनिया के 10 रहसे मैस्था इन स्थानों के बारे में जानने के लिए हमारे साथ बने रहें सापो का दीप, ब्राजील सापो द्वारा सासिक, इलाहा दिक क्यूमादा ब्राजील में स्थी थे इस दीप पर सापो की भरमार है यहां प्रतित 3 फिट की दूरी पर 1 से 5 साप असानी से मिल जाते हैं इनके पीछे क्या रहसे हैं? यह आज तक कोई नहीं जान पाया है सापो की इस संख्या के कारण इस दीप को सापो का दीप कहा जाता है दनाकिल रगिस्तान, इथियोपिया इथियोपिया में स्थिद तनाकिल रगिस्तान की गर्मी धर्ती पर नर्ग की आग का एहसास कराती है दुनिया में कुछ महीनों के अंतराल में मौसम बदलता रहता है कभी सर्दी होती है तो कभी गर्मी लेकिन इस जगह पर पूरे साल नियुनतम तापमान 48 डिग्री सेल्सियस के आसपासी बना रहता है कभी कभी तो पारा 145 डिग्री सेल्सियस तक पहुच जाता है यहाँ पढ़ने वाले इस गर्मी के कारण इस जगह को क्रुलेस्ट प्लेस ऑन अर्थ भी कहा जाता है इस गर्मी के कारण यहाँ के तलाबों का पानी हर वक्त उबलता रहता है यह रगिस्तान 62,000 मिल से अधिक छेत्र में फैला हुआ है ऐसे में यहाँ पर रह पाना किसी के लिए भी ना मुंकिन है इस जगह को भी यहाँ परने वाली गर्मी के लिए जाना जाता है यहाँ पर भी तापमान 130 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है यहाँ पर साल 1913 में रिकॉर्ड 134.06 डिग्री सेल्सियस तापमान मापा गया था यहाँ साल में औसद वर्सा मात्र 5 सेंटिमीटर के लगभगी होती है यहाँ पानी के निसान तक नहीं है इसे दुनिया की सबसे गर्म जगह के रूप में माना जाता है जहाँ किसी का भी रह पाना नाममकिन है चोलूला का ग्रेट पिरामिड यहाँ पिरामिड मेकसीको में स्तित है इसकी रहसे में बात यह है कि आज तक किसी को पता नहीं है कि इसे किसने और क्यों बनवाई है इसका कोई इतिहास ही नहीं है यहाँ पिरामिड मंदीर के जैसा है इसमें सिडिया भी है चरने के लिए दुनिया के जितने भी बड़े पिरामिड है उसमें से ये एक है बर्मुडा ट्राइंगल बर्मुडा ट्राइंगल को दुनिया के सबसे खतरनाख और रहे समय जगा माना जाता है इसके उपर कई मुभी बन जोगी है यहाँ पर गुरुत्वाकर्सन बहुत जादा है अगर इसके उपर से कोई चीज गुजरती है तो उसे यह ट्राइंगल अपने आगोज में ले लेता है माना जाता है कि बर्मूडा हर वस्तु को निगल जाता है यह ट्राइंगल तीन जगह के बीच में है जिसके कारण इसे बर्मूडा ट्राइंगल कहा जाता है यह जगह अंटार्टिका में स्तीत है वेग्यानिकों का दावा है कि यहाँ पर आईलेंड की मातरा बहुत ही जादा है जिसके कारण इस फॉल से गिनने वाले पानी का रंग खून की तरह लाल होता है लेकिन वेग्यानिक अपनी बात पर 100% कनफॉर्म नहीं है केन क्रिस्टल्स केन क्रिस्टल्स कलम्बिया में स्ती एक जगह है जहाँ पर सिब गर्मी में पानी लाल रंका हो जाता है यहाँ पर बहुत से अजीब औ गरीब पेर पोधे भी पाए जाते हैं यहाँ मिलने वाले पोधे किसी भी दूसरी जगह पर नहीं मिलते हैं डेट सी डेट सी के नाम से जाना जाने वाला यह एक ऐसा समुद्र है जिसमें कोई तैर नहीं पाता है जैसे ही कोई व्यक्ती इसमें तैरने के लिए जाता है तो अपने आप उपर की ओर आ जाता है इसमें नमक बहुत ज्यादा मातरा में पाया जाता है जिसकी वज़े से इसमें कोई भी जलिय जन्तु नहीं रहते हैं इनमें बस कुछ वैक्टिरिया ही पाया जाते हैं आप ये पाने पी भी नहीं सकते दनाचका लाइन्स यह दनाचका लाइन्स पेरू में स्तीत है यहाँ पर कुछ ऐसी लाइन खिची हुई है जिसे आप देखेंगे तो कभी मनुष्य कभी कोई जीव या कभी कुछ और दिखाई देगा इनमें से हैराने की बात यह है कि इसको अगर आप पास जाकर देखेंगे तो कुछ भी नहीं दिखाई देगा क्योंकि यह सिर्फ उचाई से दिखाई देता है सालोग की रिसर्च के बाद भी इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं मिल पाया है बस इतना पता लग पाया है कि यह बहुत ही पुराना है लगबख 400 से 700 इस्वी के बीच इसे बनाया गया है जेकब वेल जेकब वेल काफी रहसे में जगा है जहाँ पर अब तक 100 से ज़्यादा लोग गायब हो चुके हैं लेकिन आप जानकर हैरान होंगे कि इतने लोगों के गायब होने या मरने के बाद यहाँ पर लोग घुमने और नहाने जाते हैं इसकी अलावा इन रहसे में स्थानों की गहराई में छिपी अंगिनत रहस्य और चौकाने वाली कहानिया है इन स्थानों की मिस्टरी से जूरी कहानियों के बारे में जानकर आपको हैरानी होगी इन स्थानों का रह समय चितरन हमें हमारे प्रतिवी की अंदेखी और अंसुलजी सच्चाई के प्रति आकर्सित करता है आपको कैसा लगा आपका फिवरेट मिस्टरियस प्लेस क्रिपया हमें कमेंट में बताएं आने वाले एपिसोड में हम आपको और भी रुमान्चक मिस्टरियस स्थानों के बारे में बताएंगे तब तक हमारे चैनल फंटक्स फाई को सब्स्क्राइब करना न भूले